नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से गले में पाइपिंग लगाना। जो नए लोग हैं तो जैसे आप पे सिलाई की पाइपिंग नहीं आती है तो आज मैं आपको तुरपाई करके बताऊंगी कि जो नए लोग हैं तो पहले तुरपाई करके भी सीखें और जब आपको लगे कि हम तुरपाई से अच्छी पाइपिंग बना लेते हैं तो फिर आप सिलाई करके सीखें, क्योंकि नए लोग हैं जो अभी नए नए सीख रहे हैं तो उन पर नहीं आती है गले की पाइपिंग, तो तुरपाई से बहुत अच्छी पाइपिंग आती है। तो देखिए उसको भी बनाना थोड़ा समझना है, उसको समझेंगे जब ही आप अच्छी पाइपिंग बना पाएंगे। तो देखिए सबसे पहले जैसे हमारा जो ब्लाउज का कपड़ा है उसमें से हमें पट्टियां काटनी है, तो पट्टी हमें तिरछी करके निकालनी है। तो मैंने इसका जो कलर है वो इससे मिल रहा है, तो मैंने दूसरा कलर का कपड़ा लिया है क्योंकि आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए। कपड़ा छोटा हो चाहे बड़ा, उसको आपको पहले तिरछा करना है। तो देखिए यहाँ से हम कपड़े को ऐसे तिरछा कर लेंगे इस तरीके से। अब तिरछा करने के बाद देखिए यहाँ से हम इसको बीच में से, अब देखिए यहाँ पे हम चौड़ाई लेंगे डेढ़ इंच, पट्टी की चौड़ाई हमें डेढ़ इंच की लेनी है। अब देखिए कुछ लोग बोल रहे हैं कि सूट की कटिंग और स्टिचिंग बताइए, तो जैसे मैंने आपको बोला है प्लीज़ चैनल में देख लें, ये वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, आप उस पर क्लिक कीजिए, उसके बाद ऊपर लिख के आएगा वीडियो, फिर आप उस पर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। तो मैंने कुर्ती की कटिंग और स्टिचिंग भी बताई है और सलवार की भी बताई है, बहुत कुछ सिखाया है। तो जो नए लोग हैं वो चैनल में ज़रूर देखें। तो इस तरीके से हम पहले पट्टियाँ काटेंगे और मैं बताऊंगी आपको कुर्ती की कटिंग भी बताऊंगी और स्टिचिंग भी बताऊंगी। और जैसे कुछ लोग बोल रहे हैं कि गले की चौड़ाई हमें दो इंच की लेनी है, तो जो नए लोग हैं वो दो इंच की चौड़ाई लें। तो देखिए इस तरीके से हम इसको जोड़ेंगे, देखिए इस तरीके से इसे जोड़ना है। देखिए इसका जो कुन्ना है वो यहाँ पे जोड़ना है, जहाँ पे कुन्ना नहीं है, इसको ऐसे जोड़ना है। देखिए अच्छे से समझें। और इसको सिलाई लगानी है आधा आधा इंच की। इसी तरीके से हमें सारी पट्टियां जोड़नी है। अब देखिए पट्टी जोड़ने के बाद यहाँ पे देखिए जो छोटा बड़ा है इसको बराबर कर लें। इसको बराबर करने के बाद अब हम गले के ऊपर रखेंगे। अब जैसे हमारा गला है तो पट्टी को आधा इंच बाहर रखेंगे। और एक बात ध्यान रखना है, हमें कपड़ा कम ज़्यादा नहीं करना है, आधा आधा इंच कपड़े को दबाते हुए सिलाई लगानी है, इस बात का ध्यान रखना है जब भी पट्टी अच्छी आएगी। अब देखिए जहाँ पे हमारा गला गोलाई में आ रहा है ना, तो पट्टी को थोड़ा सा ही खींचेंगे और गले को नहीं खींचेंगे, गले को थोड़ा ढीला ही रखेंगे।
अब देखिए जो शोल्डर की पट्टी है वो पीछे की साइड ही रखना है। ये शोल्डर की जो पट्टी है इसको पीछे की साइड ही रखेंगे, जो पीछे का गला है इसको रखेंगे। अब देखिए यहाँ पे हम पट्टी को इस तरीके से करेंगे, इस तरीके से। इससे क्या है, जो अंदर का कपड़ा है वो ऊपर की साइड आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे हमने अच्छे से कर लिया है पट्टी को इस तरीके से। अब क्या करेंगे, इसको देखिए ऐसे दबा के ऐसे करके ऐसे करके सिलाई लगानी। तुरपाई वाला बनाना है ना, तो हमें इसको ज़्यादा नहीं, इस तरीके से ही थोड़ा थोड़ा इस तरीके से आधा इंच इस तरीके से दबाना है। अब देखिए इसमें हमें एक बात का ध्यान रखना है, जो अंदर का कपड़ा वो दबना चाहिए पट्टी के अंदर। अब देखिए इसके ऊपर हमने सिलाई लगा दी। अब अंदर का कपड़ा काट लेंगे। अब देखिए यहाँ पे अंदर का कपड़ा दबा हुआ है ना, इस तरीके से आनी चाहिए पट्टी। अब इसको बनाना बहुत सरल है। अब हम क्या करेंगे, एक सुई लेंगे। देखिए धागे को हम डबल ही रखेंगे। अब देखिए इसका जो आधा इंच बाहर है ना पट्टी का कपड़ा, इसको अंदर की साइड ऐसे दबाएंगे इस तरीके से, और इसको ऐसे। अब देखिए ऐसे करके हमें तुरपाई करनी है। तो पहले ज़्यादातर है तुरपाई करके ही गला बनाया जाता था और उसको बनाना भी बहुत सरल है। तुरपाई वाला गला, इससे भी अच्छी सफाई आती है पट्टी में। तो देखिए नीचे की साइड हमें थोड़ा सा ही लेना, ज़्यादा नहीं लेना है, इस तरीके से। और इससे हम देख भी सकते हैं कि हमारा पाइपिंग है वो थोड़ा पतला है या मोटा है, इस तरीके से देखिए। नए नए लोग हैं वो बनाएं तो बहुत सरल है। फिर आपको लगे कि हम तुरपाई वाला बना लेंगे तो फिर सिलाई वाला बना लें। इससे क्या है कि जब हम दूसरे का ब्लाउज बनाएंगे तो उसका ब्लाउज ख़राब भी नहीं लगेगा। अब देखिए मैं तो ऐसे ही आपको बता रही हूँ, और आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा इसको पकड़ लें, दबा लें पैर से इसको ऐसे, और फिर जल्दी जल्दी तुरपाई कर लें।
अब देखिए यहाँ पे आधा इंच बाहर है ना पट्टी, इसको ऐसे अंदर के साइड कर देंगे इस तरीके से। अब देखिए कितनी अच्छी पाइपिंग आई है और इसको बनाना भी आसान है। देखिए कितनी अच्छी है इस तरीके से। तुरपाई वाला गला भी बहुत अच्छा लगता है। देखिए पीछे की साइड है। हमारी ये पाइपिंग बनके तैयार है। आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप कुछ पूछना चाहती हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।